दोस्तों, Arush Fundamentals में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोगों का टॉपिक है अनऑथराइज यूज ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, जिसमें कि बिजली की चोरी महत्वपूर्ण है। मीटर के छेड़छाड़ के बारे में बताऊंगा, कैसे बिजली चोरी मानी जाती है, मीटर में कैसे डिटेक्ट होता है, बिजली चोरी का यूनिट कैसे कैलकुलेट करते हैं, इसके बारे में जानेंगे। और अंत में मैं एक एग्जांपल देके पेनल्टी कैलकुलेशन के बारे में बताऊंगा और आप देखेंगे कैसे एक किलोवाट से भी कम लोड में एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये का पेनल्टी बिजली चोरी में हो जाता है। ये जो आप मीटर और पोल के बीच वायर देख रहे हैं, इसको ज़रा भी आपको कट कुट नहीं करना है। अगर कट इसमें होगा तो आपके लिए मुश्किल हो जाएगी। अगर बाईपास मतलब हुआ अगर मीटर को पास करके डायरेक्ट अगर आप फेज और न्यूट्रल जो इनकमिंग साइड है उसको अगर आप कनेक्ट कर देंगे आउटगोइंग साइड में, इस इनकमिंग को आउटगोइंग में अगर आप कनेक्ट कर देंगे तो आपका मीटर बाईपास हो जाएगा और बिजली चोरी मानी जाएगी। सेकंड नंबर पे आप देखिए फेज रिवर्सर है। थर्ड नंबर पे जो है मैग्नेट का सिंबल है। कोई अगर मैग्नेट से मीटर को छेड़छाड़ किया उससे भी बिजली चोरी होगी, क्योंकि इससे इनकमिंग और आउटगोइंग का प्रभावित होगा, करंट और मीटर सही रीडिंग नहीं कर पाएगी। टर्मिनल सील यहीं रहता है, यही नट लगा रहता है और यहाँ सील रहता है। इस सील को आपको कभी नहीं छूना है, क्योंकि ये सील अगर टूट जाएगा तो टर्मिनल से छेड़छाड़ हो जाएगी और वो मीटर टेम्पर हो सकता है, मीटर बाईपास हो सकता है। एक वायर तो अनऑथराइज यूज ऑफ इलेक्ट्रिसिटी में जो भी इंस्पेक्शन होती है और जो प्रोविजन है इसको डील करने के लिए, वो इंडियन Electricityact का सेक्शन 135 है। तो सेक्शन 135 क्या कहता है? मुख्यतः ये सिर्फ पांच बिंदुओं के बारे में बोलता है। सबसे पहला ये बोलता है जो कोई अगर एलटी लाइंस है लाइसेंसी की, अंडरग्राउंड केबल है, सप्लाई लाइंस ओवरहेड हो या अंडरग्राउंड हो या अंडर वाटर हो या कोई भी सर्विस वायर हो, उसको अगर कट करके कोई डायरेक्ट बिजली उपयोग करता है वो अनऑथराइज यूज ऑफ इलेक्ट्रिसिटी में आता है। और पहला ही पॉइंट सबसे बड़ा चोरी में आता है दोस्तों। टेम्पर मीटर को इंस्टॉल करता है, उसका उपयोग करता है, करंट रिवर्सिंग ट्रांसफार्मर का उपयोग करता है या लूप कनेक्शन करता है, ऐसा कोई भी कनेक्शन जो मीटर के रीडिंग को प्रभावित करेगा वो भी बिजली चोरी में आएगी। थर्ड पॉइंट ये है जो, जो भी इलेक्ट्रिकल मीटर है या कोई एपरेटस है डिस्कॉम का, उसको अगर डिस्ट्रॉय करता है और अल्टीमेटली ये भी वही बोलता है जो मीटरिंग को अगर कोई छेड़छाड़ करता है किसी भी मैनर में तो वो बिजली चोरी होती है। अगला है जो टेम्पर्ड मीटर से अगर उपयोग करता है, एक था जो मीटर को टेम्पर करता है, दूसरा टेम्पर मीटर से उपयोग करता है, दोनों लगभग बराबर ही हुआ। और एक और अनऑथराइज यूज में आता है, वो आता है जो अगर आपको जिस कैटेगरी में है, जिस पर्पस के लिए आपने बिजली लिया है, उसके अलावा अगर आप कोई और पर्पस में बिजली इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो भी अनऑथराइज यूज ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है। दोस्तों सारे अनऑथराइज केस ऑफ इलेक्ट्रिसिटी में डायरेक्टली थेफ्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी नहीं कह सकते हैं।
थेफ्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी जो है वो हो गया जो पहला पॉइंट मैंने बताया। और टेम्पर के केस में भी होता है, जिसको मैं आगे डिटेल में बताऊंगा। सारे टेम्पर मीटर के केस में बिजली की चोरी ही नहीं होती है और 135 ही नहीं होती है। दोस्तों सेक्शन 135 पे अगर आपके यहाँ इंस्पेक्शन होगा तो उसमें एफआईआर भी होगा, जो लोकल थाना है, और पेनल्टी तो लगेगी ही। लेकिन सारे टेम्पर मीटर के केस में 135 में इंस्पेक्शन नहीं होता है, कुछ में इंस्पेक्शन होता है और 126 में कैलकुलेशन होता है सेक्शन 126 में, और 135 का भी कैलकुलेशन 126 में होता है। 126 में अगर आपके यहाँ इंस्पेक्शन होगा तो उसमें आप पे एफआईआर नहीं होगा, फाइन तो लगेगी ही। लेकिन 135 में मैं फिर से बता रहा हूँ ये एडिशनल है, फाइन तो लगेगी ही, साथ साथ लोकल थाने में प्राथमिकी भी दर्ज कराई जाएगी। एनर्जी यूनिट कैलकुलेशन कैसे होता है बिजली चोरी के केस में या अनऑथराइज यूज ऑफ इलेक्ट्रिसिटी के केस में? तो दोस्तों यूनिट जो एसेस हम लोग करते हैं उसका एक फार्मूला होता है, बड़ा ही फेमस फार्मूला है जिसका नाम है एल एफ डी एच, जहां एल जो है वो लोड है, connected load है, वो किलोवाट में। अगर आप डायरेक्टली यूनिट निकालना चाहते हैं वो किलोवाट में होता है। अगर आप किलोवाट में नहीं वाट में लेंगे तो लास्ट में आपको यूनिट निकालने के लिए 1000 से भाग देना पड़ेगा। और ये जो लोड होता है, जितना भी appliances कनेक्टेड होते हैं उसका लोड लिया जाता है। दूसरा है लोड फैक्टर, एफ मतलब लोड फैक्टर। लोड फैक्टर मतलब हुआ डायरेक्ट थेफ्ट के केस में, जैसा कि मैंने दिखाया अभी, डायरेक्ट अगर आप एलटी वायर से डायरेक्ट खींच लेते हैं, जो हमारा कंज्यूमर नहीं है वो डायरेक्टली बिजली खींच के कर रहा है या मीटर को कम्प्लीटली हटा के फेंक दिया है और वो मीटर डायरेक्ट तार खींच के ले रहा है, तो वो सारे केस में डायरेक्ट थेफ्ट के केस में फैक्टर वन होगा। घरेलू के केस में अगर टेम्पर कर दिया है मीटर को फिर उपयोग कर रहा है तो ये सारे केस में पॉइंट थ्री होगा। एग्रीकल्चर में भी पॉइंट थ्री होगा। एनडीएस जो है, जैसे दुकान हो गया, होटल हो गया, ये सारे जो हैं, या एल टी I S हो गया जो इंडस्ट्रियल कंज्यूमर होते हैं, एल टी एस वन हो या टू हो, उसके केस में हम लोग पॉइंट फाइव फैक्टर लेंगे। जो एच टी होते हैं ग्यारह हज़ार के वी पे जो लाइन लेते हैं खासकर बिहार में, तो उसमें पॉइंट सेवन फाइव होता है, और अदर कोई भी कैटेगरी है उसमें पॉइंट फाइव होता है। आवर जो है, उसके बाद एच जो है, जो लास्ट पैरामीटर आप देख रहे हैं वो है जो जिस कंज्यूमर के यहाँ इंस्पेक्शन होगा, जहाँ ये चोरी पकड़ी जाएगी या अनऑथराइज केस ऑफ इलेक्ट्रिसिटी कुछ भी पकड़ी जाएगी, तो उस कंज्यूमर को जिस फीडर से पावर सप्लाई होती है तो प्रतिदिन एवरेज जितना आवर पावर सप्लाई होता है एच में वो आवर लिया जाएगा। और उसके बाद डी जो आप थर्ड नंबर पे देख रहे थे एल एफ डी एच में डी होगा नंबर ऑफ डेज, जितने दिनों से वो अनऑथराइज यूज ऑफ इलेक्ट्रिसिटी उपयोग कर रहा है या बिजली चोरी कर रहा है। और अगर आपको ये मालूम नहीं है जो बिजली चोरी या अनऑथराइज यूज ऑफ इलेक्ट्रिसिटी कब से हो रहा है वहाँ, तो आप मैक्सिमम ट्वेल्व मंथ ले सकते हैं, अर्थात तीन सौ पैंसठ दिन ले सकते हैं, उससे ज़्यादा आप नहीं ले सकते हैं।
तो पेनल्टी कैलकुलेशन कैसे होता है? तो सबसे पहले हम यूनिट एसेस कर लिए। यूनिट एसेस करने के बाद दोस्तों अगर वो टेम्पर्ड मीटर वगैरह के थ्रू है तो उसमें जितना यूनिट बिल्ड हो चुका है वो यूनिट हम लोग घटा देंगे। अगर डायरेक्ट थेफ्ट है तो यूनिट घटाने की ज़रूरत ही नहीं है, जो कैलकुलेशन एल एफ डी एच में होगा उसी को हम लोग लेंगे। उसके बाद अगर कंज्यूमर का लोड भी ज़्यादा पाया गया दोस्तों, अगर एक किलोवाट सैंक्शन लोड है और वो बिजली चोरी कर रहा है और वहाँ connected load चार किलोवाट पाया गया तो एडिशनल जो किलोवाट लोड है उस पर भी पेनल्टी लगेगी। इसीलिए लिखा है फिक्स चार्ज पे भी पेनल्टी लगेगी। और ये जो पेनल्टी जो हम लोग कैलकुलेट करेंगे दोस्तों, तो जो टैरिफ है जिस कैटेगरी में उसका रेट है उसके दुगुना रेट से करेगा। और यहाँ मैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात बता रहा हूँ, क्योंकि अब बिहार के केस में अगर आप देखेंगे तो बिहार के केस में अब जो टैरिफ निर्धारण होता है बिना सब्सिडी के होता है और बाद में गवर्नमेंट सब्सिडी देती है। दोस्तों अगर कोई बिजली चोरी करता है तो मेरे हिसाब से उसको गवर्नमेंट सब्सिडी तो नहीं देगी, आप लोग भी जानते हैं। तो इस केस में जो पेनल्टी कैलकुलेशन होगा तो उसका रेट बिना सब्सिडी के लगेगा, और बिना सब्सिडी के रेट आप जानते हैं कितना हाई है, वो हम लोग एक कैलकुलेशन में भी देखेंगे। तो टेम्पर्ड मीटर के बारे में मैंने बताया था दोस्तों। तो टेम्पर्ड मीटर के केस में 126 करें या 135 करें, 135 होगा तो मैंने जैसा बताया इसमें तो एफआईआर भी होगी और 126 के अनुसार कैलकुलेशन होगा। तो इसमें सिंपल लिखा है, जो सप्लाई कोड दिया हुआ है बिहार का, और उसमें बिहार इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई कोड के फर्स्ट अमेंडमेंट में ये दिया हुआ है, इसको क्लियर किया है। क्लियर ये किया है दोस्तों, जो अगर मीटर टेम्पर्ड पाया गया और अगर ये पाया गया कि कोई सबूत नहीं है जो कंज्यूमर ने खुद से मीटर टेम्पर किया है, तो उस केस में हम लोग 126 में हम बुक करेंगे उस आ, केस को। अर्थात हम लोग एफआईआर नहीं करेंगे, बस फाइन एलएफडीएस से कैलकुलेट करके हम लोग कर देंगे। और इसमें फैक्टर वन भी नहीं लेंगे, क्योंकि एफआईआर नहीं करना है, डायरेक्ट थेफ्ट नहीं है, टेम्पर्ड है, तो फैक्टर वन भी नहीं लेंगे, जैसा होगा वैसा हम लोग लेंगे, वो मैंने पिछला जो बताया। उसके बाद अगर हमारे पास एविडेंस है, कोई भी जो भी इंस्पेक्टिंग अथॉरिटी गया है उसके पास अगर एविडेंस है जो कंज्यूमर खुद से वो टेम्पर किया है, तो उस केस में 135 में वो बुक होगा। अर्थात इस केस में लोकल थाने में एफआईआर भी होगी और फिर इनको जो है पेनल्टी भी उसी तरह 126 में कैलकुलेट करके देना पड़ेगा। तो एक हम लोग एग्जांपल लेते हैं पेनल्टी कैलकुलेशन का। मान लीजिए कोई एक बिजली चोरी कर रहा है, उसके यहाँ दो पंखा, तीन एलईडी, एक टीवी और एक एचपी का पानी वाला मोटर पाया गया। मान लीजिए वो शहरी घरेलू कंज्यूमर है बिहार का, इसलिए बिहार का वो टैरिफ है डी एच टू। तो इसमें ये कितना लोड उपयोग कर रहा है, तो सबसे पहले हम लोड निकाल लेते हैं। तो दो फैन है, दो गुना सिक्सटी वाट, फिर उसी तरह three into nine watt LED का, टीवी जनरली हंड्रेड वाट का होता है। मैं जो ब्यूरो ऑफ एनर्जी स्टैंडर्ड है उसके अनुसार जो लोड है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप सबका लोड देख पाएंगे। लोड के बारे में मैं एक बात और कहना चाहता हूँ, जब भी लोड इंस्पेक्टिंग अथॉरिटी मेजर करेगा या इंस्पेक्शन सीजर रिपोर्ट में बनाएगा तो उसमें या तो भी ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी के द्वारा दिया गया लोड लेगा या जो एक्चुअल है वो लेगा। मतलब एक्चुअल अगर पता नहीं है तब ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी के द्वारा दिया गया लोड लेगा, नहीं तो उसको एक्चुअल लेना है जो रेटेड इनपुट पावर होता है, जनरली appliances में लिखा रहता है दोस्तों। तो यहाँ total load हो गया नौ सौ तिरानवे वाट, क्योंकि one H P water pump motor का सात सौ छियालीस वाट होता है, आप जानते ही हैं। तो इसको मैंने किलो वाट में बना लिया यूनिट कैलकुलेशन के लिए, तो किलो वाट हुआ point nine nine three kilo watt, अर्थात लगभग एक किलो वाट। तो अब हम लोग L F D H formula लगाते हैं। तो एल एफ डी एच में मैंने एल लिख दिया जो किलो वाट में था। उसके बाद चूंकि ये डायरेक्ट थेफ्ट है इसलिए फैक्टर वन होगा। मुझे अगर पता नहीं है इंस्पेक्टिंग अथॉरिटी को जो कितने दिन से चोरी हो रही है तो तीन सौ पैंसठ दिन रहेगा इसमें। और मान लीजिए आवर ऑफ सप्लाई उस फीडर में प्रत्येक दिन लगभग इक्कीस घंटा पावर सप्लाई की जाती है, तो टोटल यूनिट हुआ आपको छिहत्तर सौ बारह यूनिट, क्योंकि हम फैक्टर में नहीं लेंगे यूनिट को, यूनिट को जस्ट अगला डिजिट में हम लोग राउंड ऑफ करेंगे। अब देखिए दोस्तों, इसका फाइन कैलकुलेशन के लिए सबसे पहले हम लोग एनर्जी चार्ज निकालेंगे। तो आप छिहत्तर सौ बारह, ये तो तीन सौ पैंसठ दिन का हुआ क्योंकि डेज मैंने तीन सौ पैंसठ दिन लिया है, तो या तो आप इनको बारह महीना से डिवाइड करके मंथ वाइज निकाल लीजिए, या तो आप ऐसा समझिए, क्योंकि टैरिफ में आप जानते हैं पहला सौ यूनिट लोएस्ट रेट से बनता है एक महीना के लिए, तो बारह महीना के लिए पहला बारह सौ यूनिट जो है वो लोएस्ट रेट में बनेगा। तो इसीलिए मैंने बारह सौ को सिक्स पॉइंट जीरो फाइव से मल्टीप्लाई किया है। यहाँ मैं उसको सब्सिडी नहीं दूंगा कंज्यूमर को। आप भी अगर कैलकुलेट करेंगे या कोई भी इंस्पेक्टिंग अथॉरिटी अगर कैलकुलेट करेगा फाइन, तो वो सब्सिडी नहीं देगा, जैसा मैंने बताया। फिर अगला बारह सौ यूनिट जो है, बारह महीने का मैंने एक ही बार सोचा निकाल लूँ, तो बारह सौ यूनिट जो अगला है उसको छः छः रुपया पचासी पैसा, और अगला बारह सौ यूनिट जो है वो सात रुपया सत्तर पैसा। तो टोटल ये छत्तीस सौ अगर आप घटा देंगे तो चार हज़ार बारह यूनिट बचा, जो कि आठ रुपया पचास पैसा के दर से हो जाएगा। तो टोटल एनर्जी चार्ज अंठावन हज़ार आठ सौ बाईस रुपया हुआ। मैंने यहाँ अभी डबल नहीं किया, मैं बाद में डबल करूंगा, वो आप देखेंगे। फिर मैंने इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी निकाला, गवर्नमेंट ऑफ बिहार के द्वारा six percent electricity duty impose की जाती है, तो ये ये इनको देना ही पड़ेगा। तो ये हो गया आपको पैंतीस सौ उनतीस रुपया। फिर फिक्स चार्ज, चूँकि लोड यहाँ है point nine nine three kilowatt अर्थात एक किलोवाट लगभग है, तो एक किलोवाट का फिक्स चार्ज चालीस गुना बारह महीने का चार सौ अस्सी। तो टोटल कितना हो गया एनर्जी चार्ज और इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी और फिक्स चार्ज मिला के बासठ हज़ार आठ सौ इकतीस रुपया बत्तीस पैसा है। और बिजली चोरी के केस में या अनऑथराइज यूज ऑफ इलेक्ट्रिसिटी के केस में आपको डबल रेट से लेना है टैरिफ के, इसीलिए जब मैं पेनल्टी निकालूंगा तो इसको मैं दो से गुना कर दूंगा, और दो से गुना करने पे ये एक लाख पच्चीस हज़ार छः सौ तिरसठ हुआ। अर्थात आप समझ गए, जो लगभग एक किलोवाट अगर बिजली चोरी कोई किया तो एक लाख पच्चीस हज़ार छः सौ तिरसठ रुपया का फाइन तो लगेगा ही, उस पर एफआईआर भी होगी, वहाँ भी वो परेशान होगा, बाद में उसको कंपाउंडिंग भी जमा करके केस रफा दफा करना होगा। तो अगर आप एक लाख पच्चीस हज़ार छः सौ तिरसठ को आप डिवाइड करेंगे छिहत्तर सौ बारह यूनिट से तो लगभग साढ़े सोलह रुपया पर यूनिट पड़ा। देखिए बिजली चोरी कितना महंगा है। मुझे लगता है दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। मैंने रेफरेंस रेगुलेटरी कमीशन के साइट से लिया है, बिहार इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन के साइट से। और अगर आपके पास कोई क्वेश्चन है, डाउट है, तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आपने अभी तक नहीं किया है। बहुत बहुत धन्यवाद।